दोस्तों ये बहुत ही दूरभाग्यपुर्ण है कि कुछ लोगों की बिना सोचे समझे की गई अरकतों की वज़ा से दूसरों को उसका कामियाजा भुगतना पड़ता है। उसका प्रकाश समाज में फैलाते रहना चाहिए। लेकिन हर एक चीज़ की जगा होती है समय होता है। हर जगा पर हर समय राजनिती करना भी हुचित नहीं होता। मगर अफसोस की बात है कि कॉंग्रेस के नेता राहुल गांदी को ये समझ नहीं आ रहा और कोई समझाने वाला भी शायद उनके आसपास नहीं है। और वे इससे बिल्कुल विपरित करते हुए भारतिया सिना के जवानों के बीच बैठ कर अपनी घटिया राजनिती करते हुए उनके बीच में दरार डालने की कोशिश करते दिखाई पड़े थे। इसके चलते भारतिया वाय उसिना के करेंट प्रेसिडेंट और एरफोर्स असोशियेशन और रिटार एरचिफ मार्शल आरकेईस बदूरिया सर को स्पस्ट्री करन देना पड़ा था। जिसमें उन्होंने अपने ऑफिसर्स और जवानों को ऐसी बातों से दूर रहने के लिए सला दी थी और ये भी कहा था कि जंतर मंतर पर जाकर धरने देने जैसे काम करने से कोई भी चीज का हल नहीं निकल सकता। उन्होंने साथ में ये भी बताया कि O.R.O.P. यानि की One Rank One Pension और सरकार की अन्य जो भी नियम या पॉलिसीज हैं उसमें जो कोई भी तूटियां हैं उसके उपर संबंधित मिनिस्ट्री के साथ मिल कर काम चल रहा है और उसका resolution भी आएगा। आये सुनते हैं उनकी स्पीच। आल निसमना今 कि वारी अथम स्पीज के जbas की स्पीच। वगला की बताया मिली अप gev्ज्टरी के सर लुश सहन मिल्म लेकर चाहां रहाथ,… पगोड बात को Πार दो है नुट को ना को सिर आवूरति इनुट की एंगा वजलति इन संथ और पर डार, सुमार वेटरीन हैो ecclipूरिग Нहीं कोनने गजिते हैं कि टु XL चाहिए इन पलूर हैं, हम फिरो देल φेट में से टोई to get in this arguments. I am aware of each single anomaly and cases that have been taken up, should anybody feel the need that some issues that have not been looked at or, or not, not addressed the best thing to do is to approach the branches and or to the AFA and we take up immediately, if there is, there is a logic in it and there is something that needs looking into it is कि इसकी प्रवेसे ही सिर्वेट सेद्थ जाग। ये कि भर अबस्यों और अबस्सक्राइब शो कर दो दो आदिक कि आडि टीकमच अवह पूेरा कोशूरिण तरीपन कौसूरे कि प्रति की अडि़ जे उते हैं, यहीं एक जडिए्ट की अजए्वन प्रेंस कोनौ ग código तरीगर चनल COशूरे को Зबादे earth, तो आपने देखा के किस तरह से एक रिटायर्ड एडचीफ मार्शल को किसी राजनेता की वज़े से अपने जवानों के स्थाफ ने सपस्टी करन देना पड़ा हम कॉंग्रेस के नेताओं और अन्या सभी पार्टियों के नेताओं से ये अपील करते हैं कि आपकी पार्टियों में ऐसा जो कोई भी नेता है ऐसे जो कोई भी लोग हैं जो देश के हीतों के विरोध में काम कर रहे हैं या बिना सोचे समधे ऐसे कदम उठाते जा रहे हैं बार बार लगातार ऐसे लोगों को अपनी पार्टियों से निकालें या फिर अन्या जगाओं से चुनाव लड़ें आपको ये वीडियो कैसा लगा वो हमें कॉमेंट में ज़रूर बताएं लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें इससे हमारे साह सकूबल मिलता है इंडिया स्ट्राइक्स जैहिंद